कृष्णा। RichaAstroVision में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम फिर से एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं और वो है 16 वर्ष तक चलने वाली Jupiter यानी कि Brihaspati की महादशा के बारे में। तो इसके साथ ही हम आज के वीडियो में ये भी जानेंगे कि अगर किसी व्यक्ति को Brihaspati की महादशा के दौरान खराब फलों की प्राप्ति हो रही है तो किन Remedies, किन उपायों के द्वारा हम उसके नेगेटिव प्रभाव को जो है वो कम कर सकते हैं। तो देखिए, आज का मेरा ये वीडियो जो है वो रिसर्च बेस्ड वीडियो है, तो आइए शुरुआत करते हैं। देखिए, Brihaspati ग्रह जो है वो कारक है ज्ञान, आध्यात्मिकता, पद, प्रतिष्ठा और धन संपदा का। तो हमारे birth chart में जो Brihaspati ग्रह है वो संतान का नैसर्गिक कारक, नेचुरल सिग्निफिकेटर भी माना जाता है। तो आज के इस वीडियो में मैं Brihaspati ग्रह और Brihaspati की महादशा के बारे में बहुत सी जो है इंटरेस्टिंग बातों को जो है वो शेयर करने वाली हूँ। तो सबसे पहले देखिए, अगर किसी व्यक्ति के, स्पेशली किसी फीमेल के birth chart में Brihaspati ग्रह Jupiter अगर रेट्रोग्रेड है, वक्री है और उसके ऊपर पाप ग्रहों का भी प्रभाव है, तो इसका एक बहुत ही ख़ास, इसके बहुत ख़ास मायने हैं। क्योंकि देखिए, जब भी Brihaspati ग्रह जो है उसे संतान का नैसर्गिक कारक माना जाता है, तो अगर किसी फीमेल के birth chart में Brihaspati ग्रह अगर वक्री होकर आया है, रेट्रोग्रेड है, तो उस स्थिति में जो Brihaspati ग्रह जो है वो संतान तो देगा लेकिन अनकन्वेंशनल वे के साथ। तो इस स्थिति में जिस भी फीमेल के birth chart में इस तरह की प्लेसमेंट होगी, Jupiter रेट्रोग्रेड होगा और उसके ऊपर पाप ग्रहों का प्रभाव होगा, तो उन्हें जो है कम से कम जो है एक संतान की प्राप्ति में जो है उन्हें एक्स्ट्रा मेडिकल सपोर्ट की आ, मदद जो है वो लेनी पड़ सकती है, जैसे कि आईवीएफ या फिर सी सेक्शन डिलीवरी या फिर किसी और तरह की एक्स्ट्रा मेडिकल सपोर्ट। तो देखिए, जब भी किसी व्यक्ति के birth chart में कोई ग्रह जो है वो वक्री हो होकर आता है, रेट्रोग्रेड आता होकर आता है, तो उस स्थिति में वो ग्रह जो है उस जन्म में, उस जीवन में जो है कुछ स्पेशल पर्पस को पूरा करने के लिए ही रेट्रोग्रेड हुआ है। क्योंकि देखिए, वही ग्रह हमारे birth chart में रेट्रोग्रेड होता है जो कि हमारे जन्म के समय पृथ्वी के, अर्थ के जो है बहुत पास से गुजर रहा होता है। तो इस स्थिति में जो वक्री ग्रह है, जो भी ग्रह वक्री होता है तो वो व्यक्ति के जीवन पर जो है बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस डालने की, बहुत ज़्यादा अपना प्रभाव डालने की स्थिति में होता है। तो अगर किसी व्यक्ति के birth chart में Jupiter ग्रह वक्री है तो जो Brihaspati की महादशा है वो उसके लिए जो है वो बहुत ख़ास रहने वाली है। उसमें जो है व्यक्ति को जो है कुछ ना कुछ स्पेशल पर्पस ज़रूर रहेगा जिसको कि उसको इस महादशा के दौरान जो है वो पूरा करना होगा और वो उसको पूरा करने के लिए बाउंड रहेगा। उसके पास कोई दूसरी ऑप्शन नहीं होगी कि वो उसको जो है वो इग्नोर कर पाए। तो यहाँ पर मैं ये कहना चाहूँगी कि अगर किसी व्यक्ति के birth chart में Jupiter ग्रह जो है, Brihaspati अगर वक्री है, रेट्रोग्रेड है और स्पेशली थर्ड एट्थ हाउस में, एट्थ हाउस क्योंकि ऑकल्ट Knowledge का माना जाता है, हिडन सीक्रेट्स का माना जाता है, तो Jupiter ग्रह, Brihaspati ग्रह जो कि ज्ञान और आध्यात्मिकता का कारक है, तो वो अगर Brihaspati ग्रह आठवें घर में वक्री होकर शुभ नक्षत्रों में अगर प्लेस्ड है और दूसरे ग्रह भी अगर सपोर्ट करते हैं तो व्यक्ति जो है इस जन्म में, इस महादशा के दौरान जो है ज्ञान के क्षेत्र में, Jupiter से संबंधित फील्ड्स में जो है बहुत अच्छी रिसर्च कर सकता है। और क्योंकि जो रेट्रोग्रेड प्लैनेट्स होते हैं वो पास्ट लाइफ का पेंडिंग कर्मा भी लेकर अपने साथ चलते हैं, तो इस स्थिति में अगर Jupiter रेट्रोग्रेड है एट्थ हाउस में तो व्यक्ति के इस जन्म की रिसर्च में उसकी पास्ट लाइफ के उसने पिछले बहुत से जन्मों में जो भी ज्ञान अर्जित किया है वो ज्ञान भी उसमें जो है वो जुड़ जाएगा। तो इस स्थिति में इसका परिणाम क्या होगा कि व्यक्ति जो है कुछ ही समय में इसी क्षेत्र में Jupiter से संबंधित फील्ड में जो है कुछ ही समय में बहुत अच्छा काम कर सकता है, बहुत अच्छी रिसर्च कर सकता है और उन व्यक्तियों के बराबर आ सकता है जो कि इस क्षेत्र में बहुत से पिछले बहुत से वर्षों से जो है बहुत सीरियस किस्म की जो है रिसर्च कर रहे हैं, बहुत अच्छा जो है वो काम कर रहे हैं। तो इस तरह से अगर किसी व्यक्ति के birth chart में Jupiter ग्रह वक्री है, स्पेशली एट्थ हाउस में, तो Jupiter की महादशा, Brihaspati की महादशा जो है वो बहुत खास रहने वाली है। तो Jupiter Mahadasha के बारे में मैं एक और इंटरेस्टिंग चीज़ भी आपसे शेयर करना चाहूँगी कि देखिए Jupiter की महादशा, Brihaspati की महादशा जो है वो हमारे जीवन काल में एक मैग्नीफाइंग ग्लास की तरह काम करती है, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही तरह से। तो व्यक्ति की एक छोटी सी जो गलती है वो भी जो है अगर उसकी गुरु की महादशा चल रही है तो एक छोटी सी गलती भी बहुत ज़्यादा जो है वो हाईलाइट हो सकती है।
अब हम जानेंगे कि किन स्थितियों में Brihaspati की महादशा के दौरान व्यक्ति को खराब फलों की या फिर एवरेज फलों की जो है वो प्राप्ति हो सकती है। देखिए, सबसे पहले तो ये डिपेंड करता है कि हमारे बर्थ चार्ट में जो Brihaspati ग्रह है उसकी प्लेसमेंट जो है वो किस तरह की है। और अक्सर लोगों में ये गलतफहमी रहती है कि Jupiter Brihaspati ग्रह जो है, क्योंकि वो मोस्ट benefic planet है, अति शुभ ग्रह है, तो Brihaspati की महादशा के दौरान व्यक्ति को खराब फलों की प्राप्ति नहीं हो सकती। और मैंने बहुत बार जो है Jupiter की महादशा में व्यक्तियों को शनि की महादशा से भी ज़्यादा परेशान होते हुए देखा है। तो देखिए, इसकी वजह, सबसे बड़ी वजह ये है कि Brihaspati ग्रह जो है वो देवताओं के गुरु हैं, तो उनके जो परफेक्शन के जो पैरामीटर्स हैं, जो परफेक्शन के जो स्टैंडर्ड्स हैं, वो बहुत हाई हैं। तो अगर व्यक्ति जो हैं, अगर वो बिलो एवरेज काम करते हैं या फॉर्मेलिटी से काम करते हैं Jupiter की महादशा के दौरान, तो उनको जो है एक महान सफलता, एक ग्रेट सक्सेस मिलने के जो चांसेस हैं वो बहुत कम रहते हैं। क्योंकि Jupiter जो है, Brihaspati ग्रह जो हैं वो देवताओं के गुरु हैं, उनको जो है परफेक्शन, बहुत ज़्यादा परफेक्शन द्वारा किया गया काम जो है वही काम जो है सफलता दिलवा सकता है Brihaspati की महादशा में। हमारे बर्थ चार्ट के जिस भी हाउस में Brihaspati की प्लेसमेंट होगी, गुरु ग्रह की प्लेसमेंट होगी, उस ग्रह से संबंधित क्षेत्र में अगर हम परफेक्शन के साथ काम कर पाएँ तभी हम जो है बहुत ज़्यादा सक्सेस की जो है उम्मीद रख सकते हैं। तो अगर व्यक्ति जो है वो अगर बिलो एवरेज या फॉर्मेलिटी से कुछ भी काम करता है Jupiter की महादशा के दौरान, तो उसको जो है सीवियर क्रिटिसिज्म का सामना भी करना पड़ सकता है, क्योंकि देखिए गुरु हैं तो वो दंड भी दे सकते हैं। तो इसके साथ ही मैं एक और बात भी शेयर करना चाहूँगी कि देखिए, Brihaspati की महादशा अगर किसी व्यक्ति की चल रही है तो दूसरे लोगों से ज़्यादा मदद की उम्मीद जो है वो मत रखें, क्योंकि देखिए इस महादशा के दौरान व्यक्तियों को जो है दूसरों से मदद मिलने की संभावना जो है वो कम रहती है। और इसकी भी एक वजह है, क्योंकि देवगुरु Brihaspati जो हैं वो ये चाहते हैं कि आप इंडिपेंडेंट बनिए, बजाय कि आप दूसरों से मदद की एक्सपेक्टेशन रखें। आप इतने कैपेबल बनिए कि आप दूसरों की मदद कर पाएँ। तो यहाँ पर Brihaspati ग्रह जो है उसे जीव कारक माना जाता है। तो Brihaspati की महादशा के दौरान लोग, व्यक्ति आपसे मदद मांगने ज़रूर आएंगे और आप इस महादशा के दौरान तभी सफल हो सकते हैं, तभी ग्रेट सक्सेस अचीव कर सकते हैं अगर आप लोगों से जुड़ेंगे, उनकी मदद कर पाएंगे। इसके साथ ही मैं ये भी कहना चाहूँगी कि अगर Jupiter की प्लेसमेंट हमारे birth chart में अच्छी नहीं है और उसके साथ ही राहु ग्रह भी प्लेस्ड है, यानी कि गुरु चांडाल योग का निर्माण हो रहा है, तो इस स्थिति में जो Jupiter Brihaspati की महादशा के दौरान हमें जो है Brihaspati के जो शुभ फलों में जो है कमी हो सकती है, क्योंकि Brihaspati की जो आधी एनर्जी तो जो है वो राहु को कंट्रोल करने में ही जा सकती है। तो इसके साथ ही मैं ये भी कहना चाहूँगी कि अगर Brihaspati ग्रह हमारे birth chart के फर्स्ट या सेवन्थ हाउस में प्लेस्ड है तो ये प्लेसमेंट जो है वो व्यक्ति को इंटेलिजेंट और स्पिरिचुअल तो बनाती है, लेकिन वेट गेन से संबंधित प्रॉब्लम्स भी व्यक्ति को दे सकती है। विवाह में देरी जैसी दूसरी प्रॉब्लम्स का सामना भी उसको करना पड़ सकता है। तो इसके साथ ही अगर Brihaspati ग्रह हमारे birth chart के थर्ड हाउस में प्लेस्ड है, जो कि Jupiter के लिए मरण कारण स्थान माना जाता है, तो भी जो Brihaspati ग्रह है वो अच्छा फल देने की स्थिति में नहीं होगा। और ना ही हमारे birth chart के दसवें घर में अगर Jupiter प्लेस्ड हो तब भी वो जो है इतना अच्छा फल नहीं दे पाता, क्योंकि दसवां घर जो कि हमारे प्रोफेशन का घर है उसे वॉर जोन जो है वो माना जाता है। अब हम बात करेंगे कि किन स्थितियों में Brihaspati की महादशा के दौरान व्यक्ति को अच्छे फलों की प्राप्ति हो सकती है। तो देखिए, अगर Brihaspati ग्रह शुभ स्थिति में पॉजिटिवली हमारे birth chart के second, fourth, fifth, sixth, eighth, ninth या इलेवेंथ हाउस में शुभ नक्षत्रों में अगर प्लेस्ड हो तो Brihaspati की महादशा के दौरान व्यक्ति को बहुत अच्छे परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। देखिए, हमारे birth chart का सेकंड और इलेवेंथ हाउस मनी हाउसेस माने जाते हैं। तो इलेवेंथ हाउस प्रॉफिट्स का और इनकमिंग गेन्स का माना जाता है। वहाँ पर Brihaspati ग्रह शुभता के साथ प्लेस्ड हो या फिर हमारे सेकंड हाउस में, birth chart के सेकंड हाउस में प्लेस्ड हो, जो कि फिक्स्ड एसेट्स और बैंक बैलेंस का माना जाता है, तो Brihaspati Mahadasha के दौरान व्यक्ति के जीवन में जो है बहुत सा धन आने की, बहुत सी संपत्ति बनने की जो है वो संभावना बनी रहती है। तो चौथे घर में Brihaspati ग्रह की शुभ प्लेसमेंट व्यक्ति को बहुत बड़ा घर दे सकती है इस महादशा के दौरान, और जो घर का जो एनवायरनमेंट है वो भी जो है वो बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो सकता है।
फिफ्थ हाउस में Jupiter की शुभ प्लेसमेंट व्यक्ति की क्रिएटिविटी को बहुत ज़्यादा बढ़ा सकती है। और सिक्स्थ हाउस में Jupiter की मैं एक स्पेशल प्लेसमेंट के बारे में बात करना चाहूँगी कि देखिए, अगर हमारे बर्थ चार्ट के सिक्स्थ हाउस में, जो कि रोग, ऋण और रिपु का माना जाता है, तो वहाँ पर अगर Brihaspati शुभ स्थिति में पूर्व भद्र अपने खुद के नक्षत्र पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में अगर प्लेस्ड हो और उसके ऊपर शुभ ग्रहों की दृष्टियां हो, तो व्यक्ति जो है Brihaspati Mahadasha के दौरान जो है वो शत्रुहंता हो सकता है। तो यहाँ पर इस तरह की जो प्लेसमेंट है वो व्यक्ति को महादेव की रुद्र शक्ति की तरह जो है अपने एनिमीज़ का जो है वो डिस्ट्रॉयर बना सकती है। और व्यक्ति को Brihaspati Mahadasha के दौरान, Jupiter Mahadasha के दौरान जो है वो इनविंसिबल विक्ट्री जो है वो प्रदान कर सकती है। तो अष्टम हाउस जो आठवां घर है वो ऑकल्ट Knowledge का है, वहाँ पर Brihaspati की शुभ प्लेसमेंट व्यक्ति को ऑकल्ट के क्षेत्र में बहुत अच्छा ज्ञान दे सकती है। नौवें घर में Brihaspati की प्लेसमेंट, शुभ प्लेसमेंट व्यक्ति को जो है भाग्य का साथ दे सकती है और उसको अच्छा गुरु भी दे सकती है, उसको spirituality भी दे सकती है। तो इस तरह से Brihaspati ग्रह की इस तरह की शुभता के साथ प्लेसमेंट जो है वो Jupiter Mahadasha के दौरान व्यक्ति को बहुत कुछ दे सकती है। तो मैं आखिर में मैं ये कहना चाहूँगी कि देखिए, अगर किसी व्यक्ति को Brihaspati Mahadasha के दौरान खराब फलों की प्राप्ति हो रही है तो Brihaspati ग्रह क्योंकि ज्ञान का कारक है, आध्यात्मिकता का कारक है, तो व्यक्ति को जो है गरीब बच्चों की पढ़ाई में मदद जो है वो ज़रूर करनी चाहिए। चाहे आप उन्हें बुक्स डोनेट कर सकते हैं या किसी भी तरह से उनकी पढ़ाई में मदद कर सकते हैं। केले का पेड़ लगाना Brihaspati Mahadasha के दौरान Jupiter के शुभ फलों को बढ़ा सकता है। और इसके साथ ही आप ओल्ड एज होम्स में जो है लोगों को खाना दे सकते हैं, कपड़े दे सकते हैं और भी जिस भी तरह से आप चाहें उस तरह से आप लोगों की जो है वो मदद कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को करके जो है Jupiter Mahadasha के दौरान, Brihaspati की महादशा के दौरान आ, हम जो है आ, उसके जो नेगेटिव प्रभावों को काफ़ी हद तक जो है वो कम कर सकते हैं। तो ये था मेरा छोटा सा विश्लेषण। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें। हरे कृष्णा।